Hello friend, welcome to PRAGATIPATH. I am Deepali. आज प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन सीरीज़ की जो रिवीजन चल रही है उसमें ये मैथ्स की सिक्स क्लास है। इससे पहले कि कोई भी क्लास आप लोगों ने ना देखी हो तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये सीरीज़ एग्ज़ाम से पहले पूरी हो जाएगी और आपके हर प्रकार के क्वेश्चन को कवर अप करेगी। अगर आप डेली हमारी इस सीरीज़ से जुड़ेंगे तो आई अश्योर यू कि आप लोग थर्टी में से ट्वेंटी एट मार्क्स ईजिली गेन कर पाएंगे। उसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, आप लोगों को हमारे चैनल के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करें अपनी आज की सीरीज़। तो देखिए आज की सीरीज़ में फर्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा दो में अबेकस का प्रयोग डैश में विद्यार्थियों की सहायता नहीं करता। Use of abacus in class two does not help the student to, किस चीज़ में हेल्प नहीं करता? आप लोगों ने अबेकस देखा होगा ना। Read the number without error, बिना किसी त्रुटि के संख्याओं को पढ़ने। Write the number equivalent of number given in the words, शब्दों में दी गई संख्याओं के समान संख्यांक लिखने। थर्ड ऑप्शन है अटेन परफेक्शन इन काउंटिंग, गणना में परिशुद्धता प्राप्त करने। Understand the significance of place value, स्थानीय मान की महत्ता को समझाने। तो देखिए किस चीज़ में हेल्प नहीं करता। मिस्टेक तो बच्चा करेगा, है ना, सीखेगा तो करेगा। गणना हाँ, काउंटिंग में तो हेल्प करता है, नंबर्स और उनके प्लेस वैल्यूज़ होती हैं उनको भी समझाता है। तो किस चीज़ में हेल्प नहीं करता? वो शब्दों में दी गई संख्याओं के समान संख्यांक लिखने में हेल्प नहीं करता, मीन्स नंबर इक्विवेलेंट लिखने में हेल्प नहीं करता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से विभाजन में मीन्स डिवीज़न में, ठीक है, शेष उससे अधिक होगा जब आप 176 को 3 से डिवाइड करोगे। In which of the following division will the remainder be more than the remainder you get when you divide 176 by 3। ठीक है, आपको ऑप्शन दिए गए हैं, 175 को 3 से डिवाइड करोगे तभी, या 176 को 2 से डिवाइड करोगे तब, या 173 को 5 से करोगे तब, या 174 को 4 से करोगे तब। तो बताइए राइट ऑप्शन होगा जब हम 175 को 5 से डिवाइड करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 500 सेंटीमीटर प्लस 50 मीटर प्लस 5 किलोमीटर, ठीक है, इन्होंने पूछा इनको ऐड करो, ऐड करके क्या आएगा। देखो मैंने आपको लास्ट सीरीज़ में, लास्ट वीडियो में भी बताया था कि कोई भी क्वेश्चन जब आप सोल्व करते हो अगर यूनिट सेम नहीं है तो सबसे पहले यूनिट सेम करो, ठीक है। या तो आप इन सबको सेंटीमीटर में चेंज करो, या सबको किलोमीटर में, या सबको मीटर में, ठीक है।
ऑप्शंस आप देख रहे हो 500, देखो मीटर में आंसर दिए गए हैं तो सबको मीटर में ही चेंज करो, ठीक है। 555 मीटर, 5055 मीटर, 55 मीटर या 500 मीटर। तो देखिए राइट वन होगा five hundred, sorry 5055 metre. कैसे? वन, वन मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, सो दैट ये कितना बन गया 5 मीटर, और 1 किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, तो ये आ गया 5000 मीटर, ठीक है। अभी इन तीनों को ऐड करोगे तो आपका टोटल आएगा 5055 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पैटर्न की पहचान करना और उन्हें पूरा करना प्राथमिक स्तर पर गणित की पाठ्यचर्या का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। क्यों? क्योंकि recognition of pattern and their completion is an essential part of mathematics curriculum at primary stage as it विद्यार्थियों को प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करता है। Prepare students to take up competitive examination. Sudoku पहेली को हल करने में विद्यार्थियों की सहायता करता है। Help the student in solving sudoku puzzles, ठीक है। यह विद्यार्थियों में सृजनात्मकता को बढ़ावा देता है और संख्याओं तथा संक्रियाओं की विशेषता को समझने में उनकी सहायता करता है। Promote creativity among the students and help them to understand properties of numbers and operation. विद्यार्थियों में सृजनात्मकता और कलात्मक गुणों का विकास करता है। Develop creativity and artistic attribute in students. देखिए क्वेश्चन दोबारा पढ़ लो कि जो पैटर्न की पहचान करना और उन्हें पूरा करना प्राथमिक स्तर पर ये जो मतलब पाठ्यचर्या में इन्वॉल्व किया गया है ना ये टॉपिक, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, बच्चों में क्रिएटिविटी लाता है, ठीक है। संख्याओं और संक्रियाओं की विशेषता को समझने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। नंबर्स और उनके ऑपरेशन समझने में हेल्पफुल होता है और दूसरा बच्चों में क्रिएटिविटी लाता है, ठीक है। नेक्स्ट में चलते हैं। देखो मैंने आपको बोला था कि बहुत इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं place value and face value के। इसने हमें एक स्टेटमेंट दी है, इसमें इसने हमसे बोला कि सिक्स के स्थानीय मानो, मतलब प्लेस वैल्यू, जहाँ जहाँ सिक्स है ना उसकी प्लेस वैल्यू के योगफल, योगफल होता है एडिशन बताना है। देखिए ये वंस हो गया, ये टेंस हो गया, ये हंड्रेड हो गया, ये थाउजेंड हो गया और ये टेन थाउजेंड हो गया। अभी सिक्स देखो कि कहाँ कहाँ पर है, सॉरी ये इधर भी सिक्स है। अभी देखो सिक्स कहाँ कहाँ पर है, एक सिक्स तो ये हो गया वंस में है, ये किसमें है हंड्रेड में है, और ये किसमें है टेन थाउजेंड में। इसके बाद कितने डिजिट हैं, फोर डिजिट हैं। तो अब इनको ऐड कर दो तो देखिए आपका आंसर क्या आएगा। Answer number four is the correct answer. मैं आप लोगों को फिर से रिपीट कर दूं, स्थानीय मान क्या होता है, प्लेस वैल्यू, जो पर्टिकुलर नंबर कौन से प्लेस पे है, वंस पे है, टेंस पे है, हंड्रेड पे है। और फेस वैल्यू क्या होती है, as it is the number, जो उसकी एक्चुअल वैल्यू है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 5671 और उसके अंकों को पलट देने पर प्राप्त संख्या का अंतर क्या होगा, मीन्स डिफरेंस क्या होगा 5671 और numbers obtained on reversing its digit. ठीक है, समझ गए होगे आप लोग क्वेश्चन। 5671 और इसको पलट देने पर, ऐसे पलटेंगे ना, माइनस करो, कितना आएगा, कैरी लेंगे तो कितना आया, कितना आया हम लोगों का, 3906। तो राइट ऑप्शन कौन सा हुआ, ऑप्शन नंबर 3, 3906। बहुत इजी था वो सम। नेक्स्ट पे चलते हैं। अभी देखो नीचे दिए गए पैटर्न को स्टडी करो, ठीक है। One into one one, eleven into eleven one hundred twenty one, तो इलेवन इंटू इलेवन दिस, इसके बाद कितना आएगा, देखो ये two times eleven, three times eleven आया, पहले वन टाइम वन, फिर टू टाइम वन, फिर थ्री टाइम वन, अभी कितना आएगा, फोर टाइम वन आएगा, है ना। तो इसी तरह से चलेगा। इन्होंने हमसे फाइव टाइम वन आने पे क्या आंसर आएगा ये पूछा है, ठीक है। तो आंसर आएगा one two three four five four three two one, ठीक है। नेक्स्ट में चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राइट है, स्टेटमेंट दी है, कौन सी करेक्ट है। हजार के पूर्ववर्ती का पूर्ववर्ती 999 है, predecessor of predecessor of thousand is 999। हजार के पूर्ववर्ती का परवर्ती 1001 है, successor of predecessor of thousand is this, ठीक है। हजार के पूर्ववर्ती का परवर्ती इतना है, successor of predecessor of thousand is this. हजार के परवर्ती का पूर्ववर्ती इतना है, predecessor of successor of thousand is this. तो आप खुद देखिए कि कौन सी स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट सही है, predecessor of successor of thousand is thousand. हजार के परवर्ती का पूर्ववर्ती क्या है, थाउजेंड है। ओके, इन्होंने बोला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दुकान में दो सौ उनतालीस खिलौने हैं, ठीक है।
इन्होंने बोला सेवेंटी और खिलौने ले आए, उनमें से वन हंड्रेड फिफ्टी टू बिक गए, तो बचे हुए खिलौनों की संख्या थी। A shop has two hundred thirty nine toys, seventy more toys were bought in, then one hundred fifty two of them were sold, the number of toys are left. देखो टू हंड्रेड थर्टी नाइन थे, सेवेंटी और ले आए, तो फिर कितना हो गया, अभी क्या करा वन हंड्रेड फिफ्टी टू उसमें से सेल हो गए। तो इक्वेशन पूछी है इन लोगों ने, तो बेसिकली इक्वेशन क्या बनेगी, इक्वेशन बनेगी नंबर टू, टू हंड्रेड थर्टी नाइन थे, सेवेंटी और ले आए, वन हंड्रेड फिफ्टी टू जो बिक गए वो तो माइनस होंगे ना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एक पेंसिल का मूल्य ढाई रुपये है, ढाई कितना होता है, टू पॉइंट फाइव ज़ीरो, ठीक है। अमित डेढ़ दर्जन डेढ़ दर्जन पेंसिलें खरीदता है। देखो एक दर्जन में बारह वस्तुएं होती हैं, तो डेढ़ दर्जन में कितनी होंगी, अठारह, ठीक है। और दुकानदार को सौ रुपये का एक नोट देता है, उसे कितने रुपए वापस मिलेंगे। A pencil cost two and half rupee. Amit buy one and half dozen pencils and give a hundred rupee note to the shopkeeper. The money he will get back वो कितनी होगी, तो देखिए वो होगी फिफ्टी फाइव। कैसे होगी, इन्होंने बोला डेढ़ दर्जन पेंसिल का क्रय मूल्य कितना है, ढाई रुपये है, ढाई रुपये एक पेंसिल का है, तो अठारह पेंसिलों का कितना होगा, फोर्टी फाइव। उसने सौ का नोट दिया, फोर्टी फाइव माइनस करोगे तो फिफ्टी फाइव भी तो बचेंगे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इतने के इतने और इतने, मतलब three thousand seven hundred fifty nine multiply nine thousand five hundred seventy three के गुणनफल में दहाई और इकाई का योगफल क्या होगा। In the product of this and this the sum of tens digit and unit digit is. तो देखिए इसने क्या पूछा, इकाई दहाई, मतलब फिफ्टी नाइन और सेवेंटी थ्री को देख लें हम, है ना, तो इनको मल्टीप्लाई करने पर इकाई का अंक का योगफल क्या होगा। देखिए कितना आया, ये इकाई है, ये दहाई है, ठीक है, सेवन ज़ीरो सेवन आया, ठीक है। दो बज के अट्ठावन से चार घंटे उनसठ मिनट पहले क्या समय हुआ होगा। What is the time is four hour fifty nine minutes before two fifty eight P M. देखो दस बज के एक मिनट होगा सुबह का, या नौ बज के उनसठ मिनट होगा रात का, ठीक है, नौ बज के सत्तावन मिनट होगा सुबह का, या नौ बज के उनसठ मिनट होगा सुबह का। तो राइट ऑप्शन हमारा होगा नौ बज के उनसठ मिनट होगा सुबह का। अभी इससे इसने पूछा कि चार घंटे उनसठ मिनट पहले का समय, तो अगर हम इसको चौबीस घंटे की घड़ी में लेके जाएं तो ये होगा, उससे पहले का टाइम ये होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उन्नीस हज़ार उन्नीस सैकड़े उन्नीस इकाइयाँ बराबर है, उन्नीस थाउजेंड उन्नीस hundred sorry nineteen hundred and nineteen ones are equal. देखो नाइनटीन थाउजेंड, ठीक है, नाइनटीन हंड्रेड और नाइनटीन, तो आपका राइट ऑप्शन क्या बनेगा? आपका राइट ऑप्शन बनेगा उन्नीस हज़ार उन्नीस सौ प्लस उन्नीस, तो two zero nine one nine. Okay, your correct answer is this. Next पे चलते हैं। यदि five six seven five five six seven five six seven को फाइव सिक्स सेवन से विभाजित किया जाए तो भागफल क्या आएगा? If this term is divided by five hundred sixty seven then the quotient is. आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, कुछ नहीं है, सिंपल सिंपल डिवीजन करना है। तो आप डिवीजन करोगे कितना आएगा? One double zero one double zero one. Okay, next पे चलते हैं। एक बटे आठ में कितने एक बटे दो हैं? How many one by eight are in one by two. इस तरह के क्वेश्चंस भी सीटेट में आते हैं। ऑप्शंस हैं four, two, sixteen and eight. तो देखिए इन्होंने हमसे क्वेश्चन क्या पूछा, वन बाई एट में कितने वन बाई टू हैं, वन बाई एट में कितने वन बाई टू हैं, राइट। तो ये रेसिप्रोकल हो जाता है, आप लोगों को पता होगा, है ना, रेसिप्रोकल हो जाता है। तो हमारा जो राइट आंसर आएगा, हमारा राइट आंसर आएगा फोर। ओके, तो देखिए ये तो था आज की सीरीज़ के लिए। हमारी ये आज की वीडियो यहीं पे पूरी होती है। अगर आप लोग हमारे इंस्टाग्राम से जुड़ना चाहते हो तो ये है हमारे इंस्टाग्राम का लिंक, और अगर आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक पा सकते हो। ठीक है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच हमारी वीडियो को देखने के लिए, हमारे साथ बने रहने के लिए। Thank you so much.